क्या आपने कभी सोचा है कि भारत की धर्ती पर ऐसी कौन सी जगहें हैं जहां पर एक अद्भुत रहस से छुपा हो? ऐसी जीलें जो सिर्फ अपने खूबसूरत द्रिश्य के लिए नहीं, बलकि अपनी रहस से मई कहानियों के लिए भी जानी जाती हैं। ये कहानियां आपको सोचने पर मजबूर कर देंगी, क्या ये सच में अद्भुत हैं या सिर्फ मिथक? जैसे जैसे हम इन जीलों की ओर बढ़ेंगे, आप जानेंगे कि इन में छिपी हैं, अनकही दास्तानें, जो सदियों से लोगों को आकरशित करती आ रही हैं। क्या आप जानते हैं कि इन में से कुछ जीलें गहरी रात में अजीब रौशनी छोड़ती हैं? क्या ये सिर्फ प्रकृती का खेल है या इन में छिपा है कोई पुराना राज? आज हम आपको ले चलेंगे इन अद्भुत जीलों की यात्रा पर, जहां पर हमारी कलपना से परे कुछ रहस्य और रोमान छिपा है। इस जगह को खास बनाती हैं। क्या आप जानना चाहेंगे कि इस जील में छिपा क्या है? सूर सरोवर का नाम सुनते ही आपके मन में क्या तस्वीरें आती हैं? क्या ये सिर्फ एक शांत जील है या इसमें कोई छिपा हुआ रहस्य है? कहते हैं, इस जील के पास रहने वाले हुआ यहाँ पर अजीब आवाजें सुनी हैं। कई लोग कहते हैं कि ये सूर सरोवर के जल में छिपे जीवों की हैं। हम हमेशा से सुनते आए हैं कि इस जील में कुछ तो खास है। क्या आपको पता है, सूर सरोवर को सुरम में जील भी कहा जाता है। यहां का वातावरन इतना शांती भरा है कि कोई भी यहां आकर खुद को खो सकता है। यह एक आदर्श स्थान है, परिवार के साथ पिकनिक मनाने के लिए, लेकिन जब रात का अंधेरा च्छा जाता है, तो यह जगह कुछ और ही रंग में ढल जाती है। सरोवर सिर्फ एक प्राकृतिक सौंदर्य नहीं है, बलकि यह यहां की जैव विविधता के लिए भी जाना जाता है। यहां पर विभिन्न प्रकार के पक्षी और जीव जन्तु पाये जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि सर्दियों में यहां पर प्रवासी पक्षियों की कई प्रजातियां देखने को मिलती हैं। यह एक ऐसा नजारा है जिसे देखना हर प्रकृति प्रेमी की ख्वाहिश होती है। क्या आप कलपना कर सकते हैं जब आप इन खूबसूरत पक्षियों को उड़ते हुए देखते हैं और उनके गीत सुनते हैं। यह एक ऐसा अनुभव है जो आपकी आत्मा को छू लेगा। लेकिन इन सब के बीच सुर सरोवर की एक और खासियत है। यहाँ पास में एक प्राचीन मंदिर है जो कई सालों से यहाँ की संस्कृती का हिस्सा रहा है। लोग यहाँ आकर प्रार्थना करते हैं और अपने मन की इच्छायों मांगते हैं। कहते हैं कि यहाँ की शान्ती और सुन्दर्ता के कारण लोग अपने दुख दर्द भुला देते हैं। क्या आपने कभी सुना है कि प्रकृती और आध्यात्मिक्ता का ऐसा अनोखा संगम कहीं और होता है। सुर्ज सरोवर की खासियत यह है कि यह एक संरक्षन क्षेत्र भी है। यहाँ के स्थानिये लोग इसे अपने लिए एक जीवन दाइनी स्रोत मानते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि यहाँ पर अकसर पर्यटकों को कुछ अजीब घटनाएं होती हैं। स्थानिये व्यक्ति का कहना है कि कई बार लोग यहाँ आते हैं और कहते हैं कि उन्हें अजीब से अनुभूतियां होती हैं। कुछ कहते हैं कि पानी की लहरें अचानक बढ़ जाती हैं। और कुछ लोग कहते हैं कि उन्हें अंदेखे जीवों का अनुभव होता है। ये सब सुनकर मुझे लगता है कि इस जील में कुछ तो खास है। यहां की कहानी सिर्फ ये नहीं है कि यह एक सुन्दर जील है। यहां के पानी में छिपा है एक पुराना रहस्य जो आज भी अनसुलजा है। कई इतिहासकार और शोध करता यहां आकर इसकी गहराईयों में उतरने की कोशिश कर रहे हैं। क्या आप उनमें से एक बनना चाहेंगे। तो दोस्तों, सुर सरोवर सिर्फ एक जील नहीं, बलकि एक रहस्य, एक यात्रा और एक अनुभव है। क्या आप इस अद्भुत स्थान की यात्रा पर जाने के लिए तैयार हैं। नमबर टू पर है सतीश धारा। हिमाचल प्रदेश की उचाई पर बसी, सतीश धारा एक ऐसी जगह है, जहां प्रकृती ने अपनी खूबसूरती को बखूबी बिखे रहा है। यहां का हर कोना, हर कर्ण एक कहानी कहता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस धारा के पीछे छिपा एक रहस्य भी है, जो सदियों से लोगों को अपनी ओर आकरशित करता रहा है। सतीश धारा का नाम सुनते ही आपके मन में क्या छवी आती है। क्या यह केवल एक जलधारा है या फिर इसके पीछे कुछ और है। स्थानिये लोग मानते हैं कि यहां का पानी जादूई है। कहते हैं इस जल में कुछ विशेश गुण हैं जो लोगों की बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। लेकिन क्या यह सच है? चलिए, इसे जानते हैं। वहां की लोगों का कहना है कि हमारे गाव में लोग हमेशा कहते हैं कि सतीश धारा का पानी पीने से स्वास्थि में सुधार होता है। कई बार तो मैंने खुद देखा है कि लोग यहां आकर इस जल का सेवन करते हैं और अपनी समस्याओं से राहत पाते हैं। यहां की जलधारा की आवाज सुनकर आप अपनी सारी चिंताओं को भूल जाएंगे। जब आप यहां आएंगे तो आपको महसूस होगा कि यह जगह एक अद्भुत शान्ति प्रदान करती है। यहां का ठंडा और ताजगी भरा पानी आपकी आत्मा को सुकून देगा। लेकिन सतीश धारा केवल एक खुबसूरत जलधारा नहीं है। इसके आसपास के पेड़, पहाड और जंगल एक अद्भुत पारिस्थिति की तंत्र का हिस्सा है। क्या आपने कभी सोचा है कि यहां के जीव, जन्तू और पक्षी कितने खास हैं। कई लोग यहां की जैव विविधता का अनुभव करने आते हैं। और यह सच में देखने लायक होता है। सतीश धारा की खासियत यह भी है कि यह एक साहसिक पर्यटन स्थल है। यहां ट्रैकिंग, कैंपिंग और रिवर राफ्टिंग जैसी गतिविधियाओं की जा सकती हैं। लेकिन सतीश धारा का असली रहस्य से इसके अतीत में छिपा है। स्थानिय किमवदंतियों के अनुसार, यह जलधारा कभी एक प्राचीन तीर्थ स्थल हुआ करती थी। कहा जाता है कि यहां पर एक शक्तिशाली साधू ने तब किया था और उसके बाद यह जलधारा प्रकट हुई थी। क्या आपको लगता है कि इस जगह में कोई अद्भुत शक्ती है। यहां के निवासी आज भी इस स्थान को श्रध्धा के साथ देखते हैं। कईश्रध्धालू यहां आकर प्रार्धना करते हैं और अपनी इच्छायों मांगते हैं। यहां की शान्ती और प्राकृतिक सुंदर्ता उन्हें मानसिक सुकून देती है। क्या आप भी इस अनुभव का हिस्सा बनना चाहेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि सतीश धारा के जल में जादूई गुण है। यहां का पानी पीने से आपकी उम्र बढ़ सकती है और आपकी बीमारियां दूर हो सकती है। क्या यह सच है या केवल एक मिथक। चलिए हम इस रहस्य की तह तक जाते हैं। सतीश धारा यह एक जगह नहीं बलकि एक अनुभव है। यह आपको खुद से मिलवाने की एक कोशिश है। जब आप यहां आएंगे तो क्या आप भी इसके जादू में बंध जाएंगे। तो दोस्तों सतीश धारा की यह यात्रा आपको कैसी लगी। क्या आपने इस अद्भुत जलधारा की कहानी में खुद को पाया। हमें बताएं आपके विचार कमेंट में और चलिए चलते हैं नंबर थ्री पर। नंबर थ्री पर है चंदरताल जील हिमाचल प्रदेश की उंचाईयों में बसी। चंदरताल जील एक जादूई जगह है जहां प्राकृतिक सौंदर्य और रहस्यमय कहानियां आपस में मिलती हैं। इसका नाम चंदरताल इसलिए पड़ा क्योंकि यह जील चंदरमा के आकार की है। लेकिन क्या आपको पता है इस जील के पानी में छिपा है एक रहस्य जो हजारों परेटकों को आकरशित करता है। चंदरताल का पानी इतना साफ और नीला है कि इसकी गहराई का अंदाजा लगाना मुश्किल है। लेकिन यहां की कहानी सिर्फ इसकी खूबसूरती तक सीमित नहीं है। यहां के स्थानिय लोगों के अनुसार यह जील पुरानी पौरानिक कथाओं से भरी हुई है। क्या आप जानना चाहेंगे कि इस जील में कौन सी रहस्यमई बातें छिपी हुई हैं। कई लोग मानते हैं कि चंद्रताल जील की जलधारा का संबंध देवताओं से है। यहां की एक कहानी यह भी है कि एक बार एक तपस्वी ने यहां ध्यान किया और चंद्रमा से मिलन की इच्छा की। उसी समय से यह जील अपने अनोखे आकार और सुन्दरता के लिए जानी जाती है। चंद्रताल की विशेशता है इसका अद्वितिय पारिस्थिति की तंत्र। यहां पर कई प्रकार के फूल, पेड़ और जीव जन्तू पाये जाते हैं। सर्दियों में जब यहां बर्फ पढ़ती है, तो यह जगह एक खूबसूरत सफेद चादर में लिप्टी नजर आती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है, इस जील के बारे में लोगों के बीच किस्से क्या है। चंद्रताल के रहस्य भी है। कई लोग कहते हैं कि रात के समय जब चांद यहां की जलधारा पर पड़ता है, तो यह जल शिमर करने लगता है। जैसे कि उसमें कोई रहस्य छुपा हो, कुछ परियटक दावा करते हैं, कि उन्हें रात में जील के पास से गुजरते समय अजीब आवाजें सुनाई देती हैं। क्या ये सिर्फ उनकी कलपना है या वास्तव में यहां कुछ और है। कुछ लोग कहते हैं कि यहां की आवाजें भूतियां हैं, क्या ये सच है, मुझे नहीं पता, लेकिन यह जगह सच में खास है। चंदरताल जील को केवल एक यात्रा का स्थान नहीं समझा जाना चाहिए। यह एक अनुभव है जो आपकी आत्मा को छू जाएगा, जब आप यहां की शान्ती और खूबसूरती में खो जाएंगे, तो आपको लगेगा कि आपने समय को रोग दिया है। यहां ट्रैकिंग के अनुभव से लेकर कैम्पिंग तक सब कुछ अद्भुत है। यह जगह साहसिक प्रेमियों के लिए एक स्वर्ग है। क्या आप तयार हैं इस अद्वितिय यात्रा के लिए? क्या आप इस जादूई स्थान की खोज में निकलने वाले हैं? चंद्रताल न केवल एक प्राकृतिक सौंदर्य है, बलकि यहां का सांस्कृतिक महत्व भी है। यहां की स्थानिय जनजातियां इस जील को श्रद्धा के साथ देखती हैं। वे इसे एक पवित्र स्थान मानते हैं, जहां लोग अपनी इच्छायों मांगते हैं। कई लोग यहां आकर प्रार्थना करते हैं और अपने परिवार के लिए शांती और सम्रिध्धी की कामना करते हैं। क्या आपको लगता है कि इस जील में वास्तव में कुछ जादूई शक्ती है। इस अद्भुत यात्रा के अंत में हम यह समझते हैं कि चंद्रताल केवल एक जील नहीं है, बलकि यह एक अनुभव है, एक यात्रा है, जो हमें अपने भीतर के सवालों का सामना करने की प्रेरणा देती है। क्या आप इस यात्रा का हिस्सा बनना चाहेंगे। दोस्तों, चंद्रताल जील की यह यात्रा आपको कैसी लगी? क्या आपने इस अद्भुत जगह के जादू को महसूस किया? हमें अपने विचार कमेंट में बताएं, नमबर फोर, क्रिश्न सागर जील, राजस्थान, राजस्थान की सुनहरी धर्ती पर बसी, क्रिश्न पानी में कितनी कहानियां छिपी हुई है? क्रिश्न सागर जील, जिसे कुछ लोग क्रिश्ना जील के नाम से भी जानते हैं, अपनी खूपसूरती और गहराई के लिए मशूर है. यह जील जैपूर के निकट स्थित है, और इसके चारों और हर्याली और परवत की पहाड़ का अद्भुद द्रिश्य है, लेकिन यह जील केवल एक प्राकृतिक स्थल नहीं है, यह एक एतिहासिक धरोहर भी है. क्रिश्न सागर जील का निर्मान महाराजा सवाई जैसिंह दो ने किया था, जो अपने समय के सबसे बड़े वैज्यानिकों में से एक माने जाते थे. कह यहां की स्थानिये लोगों का कहना है कि यहां की जील हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, यह न केवल जल का स्रोत है, बलकि यहां की संस्कृती और परमपराओं का भी हिस्सा है. हर साल, लोग यहां आकर त्योहार मनाते हैं, और यह जगह हमारे लिए एकता का प्रतीक है. क्रिश्न सागर जील अपने आप में एक अद्भुत अनुभव है. जब आप यहां आते हैं, तो आपको इसकी ठंडी हवा और पानी की शांती में खुद को खोने का अनुभव होता है. क्या आपने कभी सोचा है, जब सूर्य अस्त होता है और जील का पानी सुनहरी जील की आत्मा की आवाज है. जब लोग यहां प्रार्थना करते हैं, तो पानी में हलचल होती है. यह सब हमें बताता है कि इस जील में कुछ खास है. क्रिश्न सागर जील का पानी इतना साफ है कि आप उसके भीतर की गहराई को देख सकते हैं. यह जील कई प्रकार की मच्छलियों और जल जीवों का घर है. क्या आपको पता है? यहां की जलवायू कितनी खास है? यह जगह प्रकृती प्रेमियों और फोटोग्राफर्स के लिए एक आदर्श स्थान है. क्रिश्न सागर का सांस्कृतिक महत्व भी अद्वितिये है. यहां पर हर साल कई त्योहार मनाए जाते हैं, जहां लोग ए कर न केवल मनोरंजन करते हैं, बल्कि अपने पूरवजों की कहानियों को भी याद करते हैं. क्या आपने कभी सोचा है कि इन कहानियों में कितनी सच्चाई हो सकती है? क्रिश्न सागर जील हमारे लिए केवल एक जल्द स्रोत नहीं है, बल्कि यह हमारी संस्कृति और धरोह का एक अभिन्न हिस्सा है. क्या आप भी इस यात्रा का हिस्सा बनना चाहेंगे? क्रिश्न सागर जील की यह यात्रा आपको कैसी लगी? क्या आपने इस अद्भुत स्थान की कहानियों में खुद को पाया? नमबर फाइव, पनगामव जील, मध्य प्रदेश. मध्य प्रदेश की शान्ती और सुन्दर्ता का प्रतीक, पनगामव जील एक ऐसी जगह है, जो प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर है. यह जील केवल एक जलाशे नहीं है, बल्कि यहां की संस्कृति, कहानी और इतिहा का भी समावेश करती है. क्या आप तयार हैं इस अद्भुत यात्रा पर चलने के लिए? पनगाम जील, जो की पनगाम नामक गाम के पास स्थित है, यहां की शान्ती और मनोहारी दृष्य के लिए प्रसिद्ध है. यहां का पानी इतना साफ है कि आप इसके भीतर के जीव ज स्रोत थी. स्थानिय किसान अपने खेतों को सीचने के लिए इस जलाशय पर निर्भर थे. पनगाम जील ना केवल जल का स्रोत है, बलकि यह आसपास के गामों की संस्कृती और परंपराओं का भी अभिन्न हिस्सा है. हमारे लिए पनगाम जील बहुत महत्वपूर्ण है. यह न केवल हमें पानी देती है, बलकि यहां का वातावरण भी बहुत सुकून दायक है. क्या आपने कभी सोचा है, जब चांद की रोशनी जील के पानी पर पढ़ती है, तो वह द्रिश्य कैसा होता है? यह जील केवल एक खूबसूरत स्थल नहीं है, बलकि यह एक होता है. क्या यह केवल एक मिथक है, यह सच में यहां कुछ खास है? स्थानी व्यक्ति का कहना है, हमारे दादा दादी हमेशा कहते थे कि इस जील के पानी में विशेश शक्ती है, जब हम यहां पानी लेते हैं, तो हमें स्वास्थि में सुधार महसूस होता है. क्या यह सच मैं नहीं जानता लेकिन यह जगह सच में खास है पंगाम जील न केवल स्थानिय लोगों के लिए बलकि पर्यटकों के लिए भी एक आदर्श स्थान है यहां की हर्याली और शांती आपको मन की शांती प्रदान करेगी क्या आप भी इस अद्वितिय अनुभव का हिस्सा बनन को एक अत्रित करते हैं और यहाँ के खुशियों का अनुभव कराते हैं किसी समय पंगाम जील के आसपास के गामों के लोग यहां आकर अपनी इच्छाइUM मांगते थे क्या आपको लगता है कि इस जील में वास्थाव में कुछ जादूई शक्ती है और यहां आकर अपनी मैं हलचल होती है क्या यह सच है क्या आप भी इस अद्भुठ स्थान का अनुभव करना चाहेंगे। लुघकि नम्बर शिक्स पर है टाज महल जील उत्त्तराखंड उत्तराखंड की परवत श्रिंखलाओं में बसी टाज महल जील एक अद्भुठ पुद्स्थल है जो न केवल अपनी खूबसूरती के लिए जानी जाती है बलकि यहां की अनोखी कहानियों के लिए भी। क्या आपने कभी सोचा है कि इस जील का नाम ताज महल क्यों पड़ा? आईए, हम इस रहस्यमे जगह की यात्रा पर निकलते हैं। ताज महल जील का निर्मान प्राकृतिक जल स्रोतों द्वारा हुआ है और यह पहाडी क्षेत्रों में बसी हुई है। जब आप यहां की ठंडी हवा में सांस लेते हैं, तो आपको लगता है जैसे आप एक नई उर्जा से भर गए हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस जी जील के पानी में छिपे हुए कई रहस्य हैं। यह जील हमारे लिए बहुत खास है। जब हम यहां आते हैं तो हमें सुकून मिलता है। यहां की प्राकृतिक सुंदर्ता और ठंडी हवा हमें सच्ची शांती देती है। ताज महल जील न केवल एक यात्रा का स्थल है, बलक के पानी में कई प्रकार के जलिये जीव पाए जाते हैं। यह जील विभिन पक्षियों का भी घर है जो यहां अपने गोंसले बनाते हैं। यहां की जैव विविधता अद्वितिये है। क्या आपको पता है कि यहां के पक्षियों की आवाजें आपको एक अलग ही दुनिय रात के समय जब चांद जील पर चमकता है तो यह अद्भुत लगता है। क्या आप भी इस जील की शक्ती में विश्वास करते हैं। ताज महल जील हमारे लिए केवल एक जल्स रोत नहीं है बलकि यह हमारी संस्कृती और धरोहर का एक अभिन्न हिस्सा है। क्या आप भी इस अद्भुत स्थान का अनुभव करना चाहेंगे। तो दोस्तों ताज महल जील की यह यात्रा आपको कैसी लगी। क्या आपने इस अद्भुत स्थान की कहानियों में खुद को पाया। हमें अपने विचार कमेंट में बताएं। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।